हेलो दोस्तों नमस्कार आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि दरसल 3D प्रिंटर से होता क्या यह जो आप देख रहे हैं अभी यह एक एंडर 3 3D प्रिंटर है जो किसी भी अबजेक्ट को थ्री डिमेंशनल सेप में प्रिंट करता है वैसे तो ओनलाइन मार्केट में यह मिल जाती है आपको 20-23 रुपे की वैसे आपसे घर में भी बना सकते हैं अगर आप थोड़ा इंटरस्टेड हों इस चीज में तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि जो पहली एक मशीन मैंने 3D प्रिंटर बनाया था वह एक्चुली मैं दिखता कैसा लेकिन थोड़ी सी दिक्कते यह आई कि उसमें एक्क्विरेसी नहीं थी इतनी उसके बाद मैंने जो एक राउटर भी बनाया जो एक्चुली लकड़ी के लिए लकड़ी के आईटम पर वर्क करता है तो दिरे दिर मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने कितने तरह की मशिने बनाई और कहीं से सीखा नहीं सब आउनलाइन मिल गया मेरे को बस यह चाहिए कि आप करना क्या चाहते हैं तो मैं भी आपको दिखाता हूँ कि एक्चुली यह 3D प्रिंटर देखता कैसे यह जो आप देख रहे हैं यह इसका फैन है और यह नोजल है नीचे जहां से मैट्रियल आउट होता है 0.2 mm इसका डाया है इनर डाया और यह बैड है हीट बैड यह कंट्रूल पैनल यह फिलामेंट स्पूल 1.7 mm का डाया है फिलामेंट का यह इंस्ट्रक्शन आप देख सकते हैं इसके और यह इसके साथ टूल आते हैं पावर सप्लाई यूनिट माइक्रो एश्डी कार्ड जेसमें इंसर्ट क्या जाता है जी कोड डाल के यह जितने भी आप रेड वाले पार्ट देख रहे हैं यह मैंने थेंग इवर से एस्टील फाइल लोड करके उसको फिर थेडिप मशीन से ही प्रिंट किया है यह एक्स्टूडर है के बल्चेंग